दोस्तों, अभी जो न्यू वर्जन का फ़ोन आ रहा है, बहुत सारे फ़ोन पर क्या होता है कि यहाँ पर ये जो पावर बटन है, इसको अगर हम यहाँ पर Press करके रखते हैं पावर ऑफ करने के लिए या तो रिबूट करने के लिए, तो यहाँ पर हमारे सामने एक मैसेज आ जाता है Google Assistant का, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर मैं दोबारा आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने पावर बटन Press किया और यहाँ पर Google Assistant आ गया हमारे सामने, लेकिन यहाँ पर मैं अपना फ़ोन को ना तो स्विच ऑफ कर पा रहा हूँ और यहाँ पर ना तो मैं रीस्टार्ट कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे solve करना है, आज की इस वीडियो में आपको step by step complete process दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप भी इस परेशानी पर है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को solve करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग पर जाएंगे और सेटिंग पर जाने के बाद में यहाँ पर आपको जाना है शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी पर, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप एक्सेसिबिलिटी पर जाएंगे उसके बाद में यहाँ पर आपको दिखेगा press and hold power button, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा फिर से press and hold power button, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर enable the power and emergency menu, ठीक है। यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिल रहा है लॉन्च Google Assistant, यानी कि यहाँ पर पावर बटन पर अभी जो है मेरा वो Google Assistant जो है वो सेव किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर ऊपर वाला जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको बैक आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर बैक आने के बाद में अभी मैं पावर बटन को Press करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर अभी यहाँ से मैं पावर ऑफ भी कर सकता हूँ और यहाँ पर मैं रीस्टार्ट भी कर सकता हूँ, ठीक है। यानी कि बैक करके मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। यहाँ पर पावर बटन को Press किया और यहाँ पर अभी ये ऑप्शन आ रहा है स्विच ऑफ करने का और रीस्टार्ट करने का, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आपका भी कोई भी फ़ोन है और इस फ़ोन पर इसी तरह का प्रॉब्लम आ रहा है पावर बटन पर क्लिक करने के बाद में Google Assistant, तो आप इस प्रॉब्लम को इसी तरह solve कर सकती है, ठीक है।